हेलो बच्चों, आज हम आपके लिए PYQ series में वेक्टर अलजेब्रा का क्वेश्चन लेकर के आए हैं जो कि एडवांस 2021 में आया था। बहुत इजी क्वेश्चन है, very simple, good question and formula based question, बिल्कुल भी छोड़ने वाला नहीं है ये क्वेश्चन, है ना। देखिए पहले रीड आउट कर लेते हैं। Let vector u, vector v and vector w be vectors in three dimensional space where vector u and vector v are unit vectors which are not perpendicular to each other, है ना। एंड कंडीशंस और गिवन है हमें, vector u dot vector w equals to 1, vector v dot vector w equals to 1, w vector dot w vector equals to 4. Okay, if the volume of the parallelepiped whose adjacent sides are represented by the vectors u, v and w is root 2, then the value of modulus of 3u vector plus 5v vector is, बस सिंपल यही पूछा गया था हमसे। चलिए सॉल्व करते हैं। सबसे पहले तो हम जो हमें गिवन कंडीशंस है हम उनको लिख लेते हैं। गिवन जो भी कंडीशंस हमें गिवन है हम लोग उनको लिख लेते हैं। Vector u and vector v हमें यूनिट वेक्टर्स गिवन थे, हमने उनको लिख लिया। Vector u and vector v equals to 1, and साथ में ये बोला था कि दोनों परपेंडिकुलर वेक्टर्स नहीं है, तो इसका मतलब हमें ये और गिवन कंडीशन हो गई कि vector u dot v is not equals to 0, ठीक है, है ना। अब अदर कंडीशंस जो थी वो भी हम फास्ट लिख लेते हैं। अदर कंडीशंस एक बार देखते हैं कि क्या कंडीशंस गिवन थी हमें। हमें गिवन था vector w dot vector w, ये हमें 4 गिवन था, तो यहां से हम बोल सकते हैं modulus of w square equals to 4, तो then यहां से मेरे पास में आ गया vector w equals to 2, ये भी कंडीशन आ गई है। एंड साथ में हमें और क्या गिवन था, vector u dot vector v, तो हमने बोल दिया कि नहीं है, ये वेक्टर w बना लेते हैं, ये 1 है, and vector v dot vector w, ये भी हमें 1 गिवन था, ठीक है। इतना सब कुछ हमें गिवन था और साथ में एक और चीज गिवन थी, वॉल्यूम ऑफ पैरेललोपाइप्ड, ये भी गिवन था हमें। तो वॉल्यूम ऑफ पैरेललोपाइप्ड क्या होता है, अगर आप लोगों को ध्यान हो तो ये अपने पास बॉक्स यू वी डब्ल्यू होता है, स्केलर ट्रिपल प्रोडक्ट, और ये हमें गिवन था। यहां पर आपको क्या गिवन था ये वाला बच्चों, ये हमें गिवन था 2, ओके, है ना, यही गिवन था हमें। तो चलिए अब हम आगे सॉल्व करते हैं। ये सब कंडीशंस गिवन थी हमें, तो हमने क्या करा ना कि हमने यहां से स्टार्ट करा कि भाई मैं क्यों ना, ये शायद I think root two given था हमें, ओके, हाँ जी। हम लोग क्या करते हैं ना, U V W whole square हमने ये निकाला, और ये अगर आपको ध्यान हो तो ये कैसे फाइंड आउट करते हैं हम लोग, डिटर्मिनेंट से, u dot u है ना, u dot v U dot W, फिर then V dot U, V dot V and V dot W. फिर देन हम क्या करेंगे यहाँ पर, W dot U, W dot V and W dot W. ये बॉक्स स्क्वायर का ये हम डिटर्मिनेंट का फॉर्मेट लगाते हैं। और जब ये रूट टू गिवन था तो ये वैल्यू टू हो गई, ठीक है। अब यहाँ पर हम सारी वैल्यूज को पुट कर देते हैं जो भी हमें गिवन है, ठीक है। U dot W हमें वन गिवन है एंड V dot W भी हमें वन गिवन है। तो जब हम ये सारी वैल्यूज को पुट कर देंगे यहाँ पे तो हमारे पास में क्या आ जाएगा बेटा, U dot V आ जाएगा डिटर्मिनेंट को सॉल्व करके। चल कर देते हैं हम लोग। तो यहाँ पे हमने डिटर्मिनेंट को सॉल्व करा तो यहाँ से हमने सब जो सारी वैल्यूज को रख दिया है और वो सारी वैल्यूज को हम एक बार रख लेते हैं वापस गिवन कंडीशंस को देख करके कि भाई गिवन कंडीशंस क्या थी, तो उस फॉर्मूला फॉर्म में लिख रहे हैं हम लोग। तो हमें u dot u तो हमें पता है कि वन था, है ना, u dot v हमें फाइंड आउट करना था बच्चों, and and u dot w next, and u dot w हमारे पास में था बच्चों वो भी वन था, है ना, ठीक है। और ये सारा वैल्यू टू आ रहा था। फिर देन था v dot u, we have to find it this, क्योंकि ये हमें नहीं गिवन है। Then v dot v, v dot v हमारे पास में वन था, then v dot w and v dot w भी हमें वन गिवन था, ओके। फिर देन था हमारे पास में w dot w, w dot u, वो भी वन गिवन था, है ना। W dot v वो भी वन गिवन था and w dot w is four, हमें ये गिवन थी कंडीशंस, हमें सारी ये गिवन थी, ठीक है भाई, ये टू गिवन है यहां तक, ठीक है। हमने सारी कंडीशंस रख ली हैं। अब हम लोग क्या कर रहे हैं, यहां से हम लोग फाइंड आउट करेंगे u dot v को, और वो वैल्यू आ जाएगी बेटा सॉल्व करके वन बाई टू। डिटर्मिनेंट को सिंपली सॉल्व करना है, सिंपली सॉल्व करना है आपको, ये वैल्यू आ गई वन बाई टू, ठीक है। अब ये वैल्यू हमारे पास सिंपली सॉल्व करके वन बाई टू आ जाएगी। अब क्या फाइंड आउट करना था हमें, हमें फाइंड आउट करना था जो पूछा गया था modulus of three u vector plus, क्या पूछा गया था, हम लोग एक बार चेक कर लेते हैं कि हमें क्या पूछा गया था। यहाँ पर हमें पूछा गया था, क्वेश्चन से देख लेते हैं कि modulus of three u vector plus five v vector, ठीक है भाई, चेक लो, three u vector plus five v vector हमसे ये पूछा गया था, ओके। अब बहुत सिंपल, क्या करा हमने, इसका स्क्वायर कर दिया। जब मॉडुलस पूछा जाता है तो हम स्क्वायर कर देते हैं ना, स्क्वायर कर दिया। इसका मतलब क्या हुआ भाई, three u vector plus five v vector dot of three u vector plus five v vector, है ना। चलो अब सिंपली डॉट प्रोडक्ट लगा रहे हैं हम लोग, क्या होगा, nine modulus of u square plus twenty five modulus of v square plus क्या बन जाएगा बेटा, thirty U dot V. देखो इसीलिए हमें u dot v की रिक्वायरमेंट थी और वो u dot v हमने यहाँ से निकाल लिया। तो क्या आ गया भाई, यहाँ से रख लेते हैं, मॉडुलस ऑफ u square 1 है हमारे पास में, मॉडुलस ऑफ v square 1 है हमारे पास में, एंड ये आया था हमारा वन बाई टू। ठीक है, तो ये पूरा सॉल्व करके हमारे पास में क्या आ गया बच्चों, ये पूरा सॉल्व करके आ गया 49। और जैसे ही ये 49 आया तो मेरा आंसर आ गया यहाँ पे, यानी modulus of three u vector plus five v vector पूछा था मुझे, और वो मेरा आंसर आ गया 7, क्योंकि उसका स्क्वायर मेरा पास 49 आया था। ठीक है बेटा, ओके। तो ये क्वेश्चन बिल्कुल छोड़ने वाला नहीं था, बहुत अच्छा क्वेश्चन था। ठीक है बेटा, चलिए, ओके, ऑल द बेस्ट।